Hello friends, welcome to the S K creativity. आज हम एक floor sofa बनाएंगे जो कि हम बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से बनाएंगे, वेस्ट कपड़ों से बनाएंगे, जो कि हमारे पास पड़े होते हैं कपड़े, उनका ही हम ये जो floor sofa बनाएंगे। तो फ्रेंड्स ये यहाँ रखा है मैंने जो बनाया है पिंक कलर का ये floor sofa, इसी का आज हम मैं वीडियो शेयर करूँगी। तो यहाँ पे मैंने रखा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है और इसी का वीडियो बनाऊंगी मैं आज। तो बताती हूँ कि कैसे मैंने इसको बनाया है। और ये आप देख लेना, ये जिप वाला जो एरिया है मैं आपको आगे बताऊंगी कि कैसे कैसे मैंने इसे बनाया है। और जो वेस्ट कपड़े थे ना मेरे पास कोई भी पड़े हुए, उन्हीं का ही मैंने ये बनाया है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, करेंगे, एक जो मेरे पास एक ना शॉल पड़ी हुई है, काफ़ी पुरानी है, तो ये शॉल मैं लूँगी। और कोई गोल शेप का कोई भी आप ले सकते हो, कोई प्लेट वगैरह या परात वगैरह। तो मेरे पास एक गद्दी पड़ी हुई थी जो कि कुर्सी कुर्सी टूट गई थी ना, उसी की गद्दी पड़ी थी, उसी को मैंने ऊपर रख के दो हिस्से हम जो हैं गोल कट कर लेंगे। और जो नीचे को जितनी भी आपने लेंथ रखनी है उतना कपड़ा हम इस पे गुलाई में स्टिच कर देंगे। तो दो पार्ट हमने कट करने हैं, एक ऊपर वाला गोल और एक नीचे वाला। और जितनी हमने लेंथ लेनी है ना, वो लेंथ को हम ऐसे गुलाई में नाप लेंगे, जितना भी हमने ये ऊपर का गोल कट किया है ना। और ये मैंने इसमें ना सारे पुराने कपड़े जो थे, सारे पुराने कपड़े और वेस्ट जो भी कपड़े थे सारे मैंने इसमें भर दिए हैं। और ये मेरे मेरी एक मैक्सी है, तो इसी का ही मैं इसके लिए कवर बनाऊंगी। तो ये वेलवेट की है, बहुत अच्छी अच्छा कपड़ा है इसका, वेलवेट शनील जो होती है। तो ऐसे मैं इसका नाप ले लूँगी और नीचे वाली साइड में फिर हम इसमें नाड़ा डालेंगे। और यहाँ से मैं निशान लगा लूँगी कि जितनी मुझे लेंथ चाहिए, और ऊपर जो गोल हिस्सा है ना इसका, वो अलग से कट कर लूँगी। तो इसको मैं निकाल लेती हूँ जितना मुझे लेंथ चाहिए। और हमें नीचे वाली साइड को थोड़ा एक्स्ट्रा रखना है ना, क्योंकि नीचे वाली साइड को हम फिर इसको नाड़ा डाल के या कोई डोरी डाल के बांध लेंगे नीचे वाली साइड, नीचे वाली साइड को। तो यहाँ से मैं ऊपर से इसका जो है वो गोल वाला पार्ट भी कट कर लूँगी, पूरा नाप लेके, और गोल मैं इसको कट कर लूँगी। तो मैंने नाप ले लिया है ऊपर ऊपर से, जितनी की उसकी गुलाई है ऊपर से हमारे सोफ़े की, तो उसी के हिसाब से ही मैंने इसको कट कर लिया है। अब मेरे पास ना एक जैकेट पड़ी हुई है जो कि काफ़ी ख़राब हो गई थी, तो इसके बीच में से जो ये स्पंज है ना बीच में, तो ये मैं निकाल लूँगी और ये मैं गद्दी में डालूँगी। तो ये वाला हिस्सा मैं पूरा निकाल लूँगी और पूरा गुलाई में कट कर लूँगी इसी के बराबर।
और ये हम इसमें इसमें मैं क्विल्टिंग करके थोड़ा लगा के, टांके लगा के पहले मैं इसके ऊपर निशान लगा लूँगी ना ऐसे गोल करके और पूरे बराबर से निशान लगा लूँगी। तो मैं मशीन से ही इस पे निशान लगा लूँगी और इसके बीच में हम कोई पुराने कपड़े वगैरह या कॉटन जो भी आप भरना चाहते हो भर सकते हो। तो ऐसे मैं टांके लगा लूँगी पहले ही इसके बीच में और बाद में इसमें जो है वो कॉटन भर दूँगी मैं इसके बीच में। कॉटन डाल के और इसको पूरा बराबर करके बाद में जितना हमने जो एरिया थोड़ा सा खाली रखा है, ओपन रखा है, उसको मैं स्टिच कर दूँगी। तो मैं सारे अच्छे से भर लेती हूँ इसको। बहुत ही अच्छा लुक आएगा इसका। पूरा वीडियो देखना आपको बहुत अच्छा बनेगा और बहुत ही सुंदर लगेगा। और अब मैं इसको जो नीचे वाला कपड़ा था उसको सारा जो ऊपर गद्दी के साथ मैं सारा इसको अटैच कर दूँगी। गुलाई में हम इसको स्टिच कर लेंगे। और जब भी हम इसका कवर बनाएं, जो floor sofa हम बनाते हैं ना, कवर हमने बिल्कुल टाइट बनाना है, ढीला नहीं बनाना, बिल्कुल टाइट, ताकि ये, ये अच्छा अच्छे से इसकी फिटिंग आए। तो ये मैंने सीधा करके मैं दिखाती हूँ आपको। ये मेरा बन के तैयार हो गया है उसका फ्लोर सोफ़े का कवर। तो मैं आपको कवर ये इसके ऊपर चढ़ा के दिखाती हूँ। और नीचे वाली साइड में हमने यहाँ से जैसे नाड़ा डालते हैं ना, वैसे हमने इसको डोरी को पिरो लेना है। तो ये डोरी मैं इसमें पिरो लूँगी, जो कॉटन की रोप है ये। तो अब मैं कवर चढ़ा के आपको दिखाती हूँ। ऐसे ऊपर से कवर कवर चढ़ा के और नीचे को हम डोरी को कस के इसको बांध देंगे, कस के और गांठ लगा देंगे अच्छे से। और डोरी जो बाहर को निकली है इसको हम अंदर की तरफ कर देंगे, ऐसे कर देंगे। और ये हमारा floor sofa बन के तैयार हो गया, बहुत ही सुंदर। अब ऊपर वाली साइड ना मैं एक चेन बनाऊंगी, जैसे मैंने आपको एक वो बनाया था ना मैट, आपको बताया था कैसे चेन बनाते हैं हाथ से, उसी तरह मैं इसकी चेन बना के इसके ऊपर लगाऊंगी। तो यहाँ पे मैं लगा दूंगी इसके जहाँ पे जोड़ नज़र आ रहा है ना ये, यहाँ पे मैं इसको लगा दूंगी ताकि इसका ये जोड़ भी नज़र ना आए और इसका लुक बहुत अच्छे से आए। तो फ्रेंड्स ये देखो, ये मैंने तैयार कर लिया है और ये मैंने आपको रख के दिखा रही हूँ मैं कि कैसा लग रहा है ये। तो आप बताना ज़रूर आपको कैसा लगा।
तो ये मैंने इसके साथ का ना एक कुशन भी बना लिया था। जो ऊपर वाला हिस्सा बचा था ना, थोड़ा सा कपड़ा बचा था तो मैंने एक इसके साथ कुशन भी बना लिया छोटा सा। और इस कुशन में भी मैंने थोड़े पुराने कपड़े वगैरह ही फिल कर दिए हैं। कॉटन वगैरह नहीं डाली है तो कपड़े ही मैंने जो पड़े हुए थे ना, कोई वो ही मैं इसमें, मैंने इसमें डाल दिए। तो देखो कितना सुंदर बन के तैयार हो गया और यहाँ मैंने इसको, जहाँ मैंने फ्लोर सिटिंग का अरेंजमेंट किया हुआ है ना, वहीं पे मैंने इसको रखा है। और बहुत ही अच्छा लुक आया इसका, बहुत अच्छा लगा। तो आप बताना आपको कैसा लगा। अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बताना ज़रूर कि कैसा लगा आपको। तो फ्रेंड्स ये हाँ मैंने जो फ्लोर सिटिंग का अरेंजमेंट किया हुआ है ना, वहीं पे रखा मैंने। और ये एरिया ना मेरा बहुत ही फेवरेट है, बहुत ही अच्छा लगता है मुझे। तो यहीं पे मैं ज़्यादातर बैठती हूँ, तो यहीं पे मैंने इसको रखा है। तो आप बताना कि आपको कैसा लगा, कैसा लुक आया इसका। और अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लेना। मैं लाइट जगा के आपको दिखाती हूँ कैसा इसका लुक आया है। तो ये देखो यहाँ पे रखा मैंने इसको। अगर आपका अच्छा लगा हो तो बताना आप ज़रूर। और आपके पास भी ऐसे कोई पुराने कपड़े पड़े हों तो आप भी फ्लो floor sofa जो है बना सकते हो। कोई भी आपके पास फटे पुराने कपड़े या कतरन वगैरह कुछ भी हो, कुछ भी आप इसमें फिल कर सकते हो। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।